तो टाइमर लगा दिया रिकॉर्डिंग करना तो अरे अच्छा अच्छा।
है नहीं दो मिनट दो मिनट। अब स्टार्ट करो।
हाँ चेक कीजिए, देखो आवाज़ आ रही है क्या आपको? आवाज़ आ रही है लाइव स्टूडेंट्स को? आ रही है। देखिए अपने जो टेस्ट था 21 नवंबर 2021 को जो टेस्ट हुआ था, जिसमें कि चैप्टर आपके फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और जो मैटर वेव्स था द्रव्य तरंगे, जो कि छोटे से चैप्टर थे, उसका टेस्ट हुआ था। उसके जो क्वेश्चंस थे टेस्ट पेपर के, उन क्वेश्चंस को अपन अब देखो सोल्व करते हैं। क्या क्या क्वेश्चन थे, कैसे कैसे थे। इसमें अपन पहले सेकंड क्वेश्चन से आएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, कुछ करेक्शन है आपके। फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसके अंदर क्या है आपके, इसके अंदर कुछ करेक्शंस हैं। क्या करेक्शंस हैं वो आप देखिए, वो तो अपन देखें। सबसे पहले अपन अपने क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन देखें आप, एक प्रकाश विद्युत प्रयोग में देहली आवृत्ति से ऊपर एक आवृत्ति पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या समानुपाती होती है। तो इसके लिए पहले कॉन्सेप्ट देखें, अगर आपतित फोटोन की आवृत्ति देहली आवृत्ति से कम है, आपतित फोटोन की आवृत्ति किससे, देहली आवृत्ति से कम है, तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन किसी भी स्थिति में संभव नहीं है, फिर चाहे तीव्रता कितनी भी क्यों ना हो। क्लियर है चीज। लेकिन अगर आवृत्ति देहली आवृत्ति से अधिक है, अब अगर अपन तीव्रता बढ़ाएंगे तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या में क्या होती है, वृद्धि होती है। याद कीजिए ये अपन ने इस तरह से ग्राफ पढ़ा था। यहां इस अक्ष पर आपने लिया था किसको, तीव्रता को। जब आपने चैप्टर पढ़ा था तब आपने देखा था इस अक्ष पर तो आपके पास क्या थी, तीव्रता थी। यहां अपन ले रहे हैं प्रकाश विद्युत धारा, प्रकाश विद्युत धारा इस अक्ष पर। अगर आवृत्ति देहली आवृत्ति से कम है तो इलेक्ट्रॉन किसी भी स्थिति में नहीं निकलेगा, फिर चाहे तीव्रता कितनी भी हो, यानी कि फोटोनों की संख्या। लेकिन अगर उससे अधिक है आवृत्ति देहली आवृत्ति से, तो अब अगर अपन तीव्रता बढ़ाएंगे तो प्रकाश विद्युत धारा के मान में क्या होगी, रैखिक रूप से वृद्धि होती है, समानुपाती रूप से, क्योंकि निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या में क्या होगी, वृद्धि होगी। एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन को निकालता है। अगर आने वाले फोटोन जिनकी आवृत्ति देहली आवृत्ति से अधिक है, अगर उसकी अपन ने संख्या में वृद्धि कर दी तो निकलने वाले इलेक्ट्रॉन भी क्या होंगे, बढ़ेंगे। इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो प्रकाश विद्युत धारा के मान में भी क्या होगी भैया, इससे वृद्धि होगी। यानी कि ये स्ट्रेट लाइन अपने पास इस तरह से ग्राफ था, ये ग्राफ इस तरह से आ रहा था, लेकिन इसकी शर्त क्या थी कि न्यू है वो ग्रेटर देन क्या हो, न्यू नॉट, यानी दहलीय आवृत्ति से अधिक आवृत्ति हो। अब क्वेश्चन में ऑप्शन देखिएगा, एक प्रकाश विद्युत प्रयोग में दहलीय आवृत्ति से ऊपर एक आवृत्ति पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या समानुपाती होती है। उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की किसके, इसकी गतिज ऊर्जा के नहीं, इसकी स्थिति ऊर्जा के नहीं, आपतित प्रकाश की आवृत्ति के नहीं। आपतित प्रकाश की आवृत्ति से तो ऊर्जा होगी, प्रतिदर्श पर आपतित फोटोनों की संख्या के, बिल्कुल सही है, लेकिन कब होगी, जब आवृत्ति से अधिक होगी। अगर इसी क्वेश्चन में आवृत्ति दहलीय आवृत्ति से अधिक नहीं होती तो क्या इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन संभव होता नहीं था, फिर चाहे तीव्रता कितनी बढ़ा लो कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन कौन सा आएगा आपके पास, फोर्थ आ गया। फिर इसके बाद नेक्स्ट देखिएगा आप question number, question number third, किसी धातु पर नीला प्रकाश डालने पर इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है परंतु हरे रंग के प्रकाश से नहीं होता है, तो निम्न में से किस रंग के प्रकाश से उत्सर्जन संभव होगा। अब जरा देखो आप चारों रंग देखें अपन, आपके पास ये सीक्वेंस आप लेते हो, बेनी, आहा, पी, नाला। इसमें आप क्या देखेंगे कि बैंगनी रंग की जो तरंग दैर्ध्य है वो क्या है, सबसे कम है, यानी कि लैम्डा we, ये तो हो गई है लैम्डा मिनिमम। लेकिन आवृत्ति की बात करें लैम्डा we यानी वायोलेंट कलर के लिए, पहले कॉन्सेप्ट देख रहे हैं फिर क्वेश्चन को देखेंगे अपन। तो ये क्या है, इनमें सातों रंगों में सबसे अधिक है भाई, सही है ना। अब जरा रेड कलर पे आ जाएं अपन, इधर लास्ट वाले पे, इसका हिसाब किताब देखिएगा, लैम्डा आर यानी कि रेड कलर, ये क्या होती है, लैम्डा मैक्सिमम होती है, मैक्सिमम तरंग दैर्ध्य होती है। फिर अपन बात करें न्यू आर यानी कि लाल रंग के लिए आवृत्ति, ये क्या होती है, मिनिमम। अब आपको पता है इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आवृत्ति क्या चाहिए आपको, ज्यादा कम, ज्यादा चाहिए ना। अब देखो क्वेश्चन में किसी धातु पर नीला प्रकाश डालने पर तो इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, क्योंकि नीले प्रकाश की आवृत्ति इसका मतलब क्या है, ज्यादा है, परंतु हरे रंग के प्रकाश से नहीं निकल रहा है, यानी हरा यहां आ गया, इससे तो नहीं निकल रहा है, इससे निकल रहा है, इसका मतलब इससे ज्यादा होनी चाहिए आवृत्ति। किससे, नीले रंग से ज्यादा आवृत्ति जिस रंग के लिए होगी उससे इलेक्ट्रॉन निकलेगा। तो बताओ निम्न में से किस रंग के प्रकाश से उत्सर्जन संभव है, तो नीले से अधिक किसका है, बैंगनी रंग का। हो गया क्लियर। लाल पीला अवरक्त इनसे संभव नहीं होगा। क्लियर है क्वेश्चन ये। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप, क्वेश्चन नंबर क्या दबा दिया, क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर ध्यान दें, ये कह रहे हैं यदि किसी धातु का कार्यफलन फाई है तथा आपतित प्रकाश की आवृत्ति क्या है, न्यू है। आपतित प्रकाश की आवृत्ति क्या है, ये न्यू है, तो प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं करेगा जबकि, तो देखो इसको मैं आवृत्ति को यूँ बना देता हूं, वी की तरह बना हुआ है। तो ध्यान रहे कार्यफलन का फॉर्मूला देखो, सबसे पहले कार्यफलन का फॉर्मूला क्या है, phi is equal to H nu naught. भाई phi is equal to H nu naught ही तो है। अगर ऐसा है तो भैया इसका मीन्स दहली आवृत्ति nu naught is equal to क्या हो गया, फाई अपॉन में एच हो गया कि नहीं हो गया। अब आप जानते हो कि न्यू का मान, ये क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन नहीं करेगा, नहीं आ रहा है इसके अंदर, यानी कि अगर इस न्यू का मान कम है किससे, न्यू नोट से, तो कंफर्म है कि इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन संभव नहीं, फिर चाहे तीव्रता कितनी भी क्यों ना हो। यह बात तो सही है। अब यहां देखो न्यू नोट का मीन्स क्या है, फाई अपॉन में एच है कि नहीं है, यानी कि nu is less than phi upon में एच कह सकते हैं क्या, भाई कह दिया आपने। तो अब देखो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, nu is less than phi upon में एच आ गया ना फर्स्ट ऑप्शन। यानी कि क्वेश्चन में न्यू नोट ना कह करके उसकी जगह क्या कह दिया इन्होंने, फाई अपॉन में एच कह दिया। बताएं क्लियर है चीज, ये नोट कर सकते हो आप इसे। आपके पास जो पेपर है वहां उसके आसपास ये हिंट लिख लेना आप, ठीक है ना, नोट करते जाओ साथ साथ ही। जहां जो भी आपके हाथ में पेपर है ये इस तारीख का, वहां आप इनके हिंट लिखते जाएं ताकि बाद में जब कभी दोबारा पेपर को अपन देखें तो ये डाउट अपने सामने उस समय नहीं आए, भी क्लियर हो जाए चीज़। अपने संकेतों के हिसाब से आप इसे नोट कर लें वहां। इन टांगों का ध्यान रखा करो भैया, जिधर टांगे होती है उधर बड़ा होता है ना। हो गया ये? पे पेपर के साथ नोट कर लो इनको। अगर पेपर नहीं लाए तो कॉपी में अपनी नोटबुक के अंदर क्वेश्चन नंबर डाल के उसे सोल्व कर लें।
करें नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर फाइव देखें। सोडियम व कॉपर के कार्यफलन क्रमशः है 2.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट व 4.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो तरंग दैर्ध्यों का अनुपात, यही कह सकते हैं इनकी तरंग दैर्ध्य का क्या निकालना है आपको, अनुपात, वो भी कैसा पूछ रहे हैं, लगभग कितना होगा। देखिए भाई इस क्वेश्चन में क्या करना है, आपको कार्यफलन दिया हुआ है, क्लियर। अगर कार्यफलन दिया हुआ है तो ध्यान दें, कार्यफलन को अगर आप फाई नोट से नोट करें तो phi naught is equal to क्या था, एच न्यू नोट था। अब यहां पर आवृत्ति का तो जिक्र है ही नहीं, किसका जिक्र है भाई, तरंग दैर्ध्य, इनका अनुपात पूछ रहे हैं। इसका मीन्स इसे आप क्या ले सकते हैं, एच न्यू नोट का मतलब सी अपॉन में लैम्डा नोट। यहां पर लैम्डा नोट क्या बन गई है, देहली तरंग दैर्ध्य, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, देहली तरंग दैर्ध्य आ गई है। अगर ये देहली तरंग दैर्घ्य आ गई है तो आप देखें lambda naught is equal to क्या है, एच सी अपॉन में फाई नोट बन गया कि नहीं बन गया, बन गया है फॉर्मूला। अगर ये फॉर्मूला बन गया तो बताओ एच कांस्टेंट है क्या इसमें, बिल्कुल एग्जैक्टली एच कांस्टेंट है, सी भी कांस्टेंट है। इसका मीन्स ये हुआ कि जो देहली तरंग दैर्ध्य है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गई किसके, फाई नोट के। अगर ऐसा है तो आपके पास ये फॉर्मूला ऐसा बन गया है, कैसा, लैम्डा नोट, पहले कौन है भाई एलिमेंट, सोडियम है, बाद में कौन है, कॉपर है, sodium N A, lambda naught copper C U. बताओ कैसा लिखेंगे इसे, उल्टा करेंगे ना, यानी कि फाई नोट क्या लिखेंगे, कॉपर, फिर फाई नोट सोडियम, ऐसा ही लिखेंगे। इनके कार्यफलन के मान दिए हुए हैं क्या, बिल्कुल दिए हुए हैं। देखो आप, सोडियम का कितना है, 2.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और कॉपर का 4.5 है, तो यानी कि सोडियम वाली वैल्यू को अपन पुट करेंगे इसमें। तो देखो सोडियम वाली वैल्यू कितनी है आपके पास बताइएगा, नहीं पहले सोडियम की लिख देना अपन, सोडियम की पढ़ी है तो 2.3 है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, फिर कॉपर की कितनी है, 4.5 है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। बताएं, ये अगर ये 4.6 होता तो दो हो जाता पूरा पूरा, तो इसीलिए क्वेश्चन में पहले से क्या कहा है, लगभग, यानी कि अप्रोक्स ये रेशियो कितना आ गया, टू रेशियो वन आ गया। कौन सा ऑप्शन राइट है, फर्स्ट ऑप्शन, ये लो नोट कर लो। फोन किसका रह गया, हो सकता है इसको इधर रख देते हैं।
नीचे दिया, हाँ नोट करें आप। देखो इससे क्वेश्चन नंबर फाइव आपने सोल्व कर लिया है, हो गया, हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद अपन आते हैं इसमें रविंद्र बेरवा जी क्या पूछ रहे हैं, यस सर। देखो भाई क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपके पास जो सिक्स है। अब देखिए भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स में किसी प्रकाश वैद्युत पदार्थ का कार्यफलन 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। जो क्वेश्चन बोल रहा है वैसे लिख दो, यानी कि इस क्वेश्चन में आपके पास कार्यफलन फाई नॉट की जो वैल्यू दी गई है 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। ध्यान दें अब इसकी दहलीय आवृत्ति होगी, हर्ट्ज में पूछ रहे हैं, इसका मतलब यह हुआ कि कार्यफलन को आपको किसमें चेंज करना है, पहले जूल में। क्लियर भाई, आपको कार्यफलन दिया हुआ है किसमें, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, जूल में आपको चेंज करना है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कैसे चेंज करते हैं, 3.3 into 1.6 into ten S to power minus nineteen. अब ये बन गया है जूल, आ गया है जूल। अब ये जूल में आपके पास वैल्यू आ गई है, ये कार्यफलन था, इसकी दहली आवृत्ति पूछ रहे हैं, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू नोट। तो देखिए भैया न्यू नोट आपको कैलकुलेट करना है। कार्यफलन का फॉर्मूला आपका अच्छे से पड़ा हुआ है ही है, क्या है फॉर्मूला बताइएगा, phi naught is equal to H nu naught. क्या कैलकुलेट करना है आपको, न्यू नोट, राइट। अगर न्यू नोट कैलकुलेट करना है यानी कि फाई नोट अपॉन में एच, तो देखो आप इसके अंदर नेक्स्ट वैल्यूज क्या क्या आ रही हैं आपके पास, nu naught is equal to phi naught की वैल्यू 3.3 into 1.6 into ten S to power minus nineteen upon में एच की वैल्यू फिक्स है भैया six point six two ten S to power minus thirty four. फटाफट कैलकुलेट करें क्या आंसर आ रहा है। देखो ये हो जाएंगे 19 पावर, देखो four into ten power eleven आ रहा है क्या, चेक करो फटाफट से।
निकालो देखो आंसर क्या आता है, अप्रोक्स देख लो आप तो। करें सोल्व करें आंसर चेक करें फटाफट से, करें सोल्व। हाँ कितना आया भाई इनके आंसर आया है फोर्थ दे रहे हैं ये, four into ten power eleven. भाई ये आंसर अमित जी आप बता रहे हो fourth option, four into ten power eleven hertz. देखो सोल्व करके देखो यही आ रहा है क्या, कहीं गलती तो नहीं हो रही है आपसे अमित जी? भाई आप सिंपल बता दो, 3.3 को 1.6 से मल्टीप्लाई करो फटाफट, कितना आ रहा है,
Five point five point five point four eight.
कितना? 5.28, यही आ रहा है क्या? देख लो आप, यही आ रहा है ना। इनटू अब पावर पे आ जाओ, ten S to power minus nineteen है ना, अपॉन में यह है six point six two ten S to power minus thirty four है। अब जरा आ जाओ 5.28 अपॉन में 6.62 है, उससे पहले पावर देखो आप, पावर कितनी है, माइनस थर्टी फोर है। थर्टी फोर को ऊपर लाएंगे तो किसमें हो जाएगी, प्लस में। प्लस के 34 के अंदर से माइनस के 19 को घटाइए आप, कितने हैं, प्लस के 15 आ गए हैं। प्लस के अगर 15 आ गए हैं तो आप एक काम कर लो, क्योंकि नीचे की डिजिट थोड़ी सी बड़ी है, तो यानी कि इसे आप कह सकते हैं फाइव फाइव टू एट, यानी fifty two point eight into ten S to power fourteen. बोलो कह सकते हैं ना? अरे कह सकते हैं, कह दिया है। अपॉन में कितना है, 6.62। अब आप देखो पूरी कैलकुलेशन ही मैंने आपके लिए कर दी है। 52.8 में 6.62 से भाग दो फटाफट से, 7.89 कुछ आ रहा होगा, देखो दो भाग फटाफट से, 7.97 यानी अप्रोक्स 8 हो गया। यानी कि आप इसे कह सकते हैं approx eight into ten S to power fourteen hertz, लगभग 8 हो गया। और ये कौन सा ऑप्शन आ रहा है भाई? पहला ही आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है ना। आंसर की में अगर करेक्शन है तो करेक्शन कर लेना आप इसमें। भाई आपने खुद ने कैलकुलेशन करके देखिए। देखो वापस से आपको 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया हुआ है, तो फाई की वैल्यू क्या है? 3.3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। जूल में चेंज करने के लिए क्या करेंगे? 1.6 टेन टू पावर माइनस नाइनटीन से मल्टीप्लाई कर दिया, वैल्यूज रख लिए, एस से डिवाइड कर दिया है, पावर आई गई आपके पास। क्लियर है चीज? और देखो पावर भी मैच नहीं कर रही है फोर्थ के अंदर, तो पावर ही 11 आ रही है, पावर भी तो मैच करनी चाहिए, पावर तो बहुत बड़ा डिफरेंस आ गया। चलो अपन इसको अप्रोक्स ले भी लें तो भी, तो इसलिए ऑप्शन कौन सा सही है इसका? फर्स्ट ऑप्शन राइट है। वैसे तो ये आ रहा है 7.9 करके आ रहा है, तो यानी कि लगभग 8 हो गया हो। और एग्जाम में भी आपको इसी तरह से ढूंढने आंसर, ये थोड़ी कि पूरा डिवाइड करके अपन देख रहे हैं, नहीं 7.98 आ गया, समझ जाओ आप, ये 8 वाला ऑप्शन है। तो ये अपने पास क्वेश्चन नंबर था 6। क्वेश्चन नंबर 7 पे आए आप, देखो प्रकाश विद्युत उत्सर्जन प्रक्रिया में एक धातु का कार्यफलन 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। ये लो भाई, सबसे पहले क्वेश्चन के डाटा देखें, यानी कि कार्यफलन phi naught is equal to 1.8 electron volt है, लिख दिया है। आगे देखें तथा इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा यानी कि kinetic energy maximum 0.5 electron volt है, तब निरोधी विभव का मान क्या है? तब निरोधी विभव का मान क्या है? एक बार आप आंसर दें, फिर मैं इसका बहुत छोटा तरीका बताऊंगा फटाफट से, बिना सोल्व करें। 0.5 क्या वोल्ट। ध्यान रखना क्वेश्चंस के लिए, केवल ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन में आपको कार्यफलन है इसकी भी आपको जरूरत नहीं पड़ रही है ना, केवल जरूरत है अधिकतम गतिज ऊर्जा की। तो ध्यान रखिएगा जो अधिकतम गतिज ऊर्जा दे रखी होती है काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, उसे अपन इलेक्ट्रॉन वोल्ट के रूप में लेते हैं, और यहां वी क्या होता है, उसका निरोधी विभव होता है। अगर इसमें से ई को आप हटा दें तो बताओ विभव रह जाएगा नहीं रह जाएगा। तो याद रखिएगा जब भी आपको अधिकतम गति ऊर्जा दी गई हो और विभव पूछें तो कंफर्म है उस ऊर्जा वाले शब्द के अंदर से इलेक्ट्रॉन शब्द को हटा दो आप, जैसे पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन हटते क्या बन गया, पांच वोल्ट, वो पांच वोल्ट ही क्या हो जाएगा, निरोधी विभव। तो यहां पर भी देखो आप, अधिकतम गति ऊर्जा कितनी है, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिए ना, इसका मतलब निरोधी विभव जो वी नोट होगा वो 0.5 क्या हो जाएगा, वोल्ट। कौन सा ऑप्शन है, नंबर फोर्थ, ये हो गया टिक, नोट कर लो। भाई क्वेश्चन सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ रही अपन को इसको, तो अपने तरीके से हिंट लिख लें आप कि जब भी अधिकतम गति ऊर्जा दी गई हो तो आप क्या करेंगे, उस ऊर्जा के अंदर से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में अगर ऊर्जा दे रखी है, एक इस क्वेश्चन को एक स्टेप बढ़ा सकते थे, ये कैसे बढ़ा सकते थे, अगर ऊर्जा को जूल में दे देते तो फिर आपको इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चेंज करना पड़ता, फिर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में से इलेक्ट्रॉन को हटा देते, चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती वैसे भी, वो तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपन देख लेते हैं उससे। तो केवल जो वोल्ट में वैल्यू आ गई है वही क्या है, विभव हो गया उसका। तो इसलिए बिना सोल्व करे क्वेश्चन सोल्व हो गया आपका ये। फिर नेक्स्ट अपन क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाओ। देखो क्वेश्चन नंबर आठ अच्छा क्वेश्चन है, लॉजिकली क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, तीन हजार एंगस्ट्रॉन्ग तरंग दैर्ध्य का फोटोन धातु की सतह पर आपतित होने पर, यानी कि जो फोटोन आ रहा है उसकी लैम्डा तीन हजार एंगस्ट्रॉन्ग है, लिख दिए आपने क्वेश्चन के डाटा लिख दिए। होने पर 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। भैया 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं, इसका मतलब यह है सतह पर आपतित होने पर 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के, ये हुआ ना, 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं, यानी अधिकतम ऊर्जा इतनी है इलेक्ट्रॉनों की, यानी कि काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम जो आपको दी गई है वो आपके पास है 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। चलो हो गया। अब कह रहे हैं 2000 एंगस्ट्रॉम के फोटोन, यानी कि अब जो लैम्डा गिरा रहे हैं, जो फोटोन है उसकी तरंगदैर्घ्य कितनी है भाई, 2000 एंगस्ट्रॉम है कि नहीं है, के फोटोन इसी धातु की सतह पर, इसी धातु मतलब कार्यफलन सेम हो गया, एक ही धातु का मतलब कार्यफलन सेम हो गया, आपतित होने पर उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा होगी। ऊर्जा से तात्पर्य अधिकतम गतिज ऊर्जा, यही हुआ कि नहीं हुआ, यानी कि के एम डैश ये लो। अब देखो ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, आपको पता है कि अगर अपन आने वाले फोटोन की आवृत्ति को बढ़ाएंगे, जो आपने पढ़ा है उस पर ध्यान देना, आवृत्ति को बढ़ाएंगे तो ऊर्जा बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, इलेक्ट्रॉनों की बढ़ेगी। आवृत्ति बढ़ने का मतलब तरंग दैर्ध्य घटाना है, इसका उल्टा सोचो अब, क्वेश्चन में लैम्डा कहिए, अब यहां गौर करो, पहले लैम्डा कितनी है 3000, अब कितनी हो गई, तो बताओ लैम्डा बढ़ी है क्या या घटी है? घटी है। लैम्डा घटी है यानी आने वाले फोटोन की आवृत्ति बढ़ी है। आवृत्ति बढ़ेगी तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी? अधिकतम गतिज ऊर्जा बढ़ेगी। पहले कितनी थी? 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, उससे ज्यादा होगी या कम? अधिक होगी। कौन सा ऑप्शन है? सेकंड। फर्स्ट में कह रहे हैं 0.5 इलेक्ट्रॉन के बराबर नहीं, वो तो लैम्डा ही चेंज हो गई। 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से अधिक बिल्कुल सही है, 0.5 इलेक्ट्रॉन से कम ये तो संभव है नहीं। अगर सुनो यही क्रम उल्टा होता तो, अगर 2000 पे इलेक्ट्रॉन निकल रहा होता और फिर लैम्डा 3000 कर दी गई होती तो तब ऑप्शन कौन सा बन जाता? क्योंकि निकलने वाले फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कम हो जाती है। अब भाई क्रम बदल दें अपन इसका क्वेश्चन का, नोट कर लीजिए। करेक्शन जो भी है वो भी साथ साथ कर लें, क्योंकि टाइपिंग में मिस्टेक हो ही जाती है कभी कभी। कि 3000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य का फोटोन धातु की सतह पर आपतित होने पर 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं ना, ये सब जोड़ लेना, अपने तरीके से हिंट लिख लेना आप, है ना, और जो भी करेक्शन है वो कर लेना। अच्छे क्वेश्चन थे, आपके लेवल के हैं, ना इजी है ना टफ है, ठीक है ना, मॉडरेट क्वेश्चन हैं और इसी लेवल के क्वेश्चन आपके आते रहे हैं। भाई जिन्होंने ये चैप्टर पढ़ लिया है उनको तो पता चल ही रहा है, जिन्होंने टेस्ट दिया है, और जिन्होंने टेस्ट नहीं दिया है वो अपने पास इसको सुरक्षित रखें, काम तो आएंगे भी, बेकार थोड़ी है। चलो इसका उल्टा ये भी लिख लो ताकि ध्यान रह सके कि अगर इसका उल्टा होता कि अगर लैम्डा बढ़ाई जाती तो आवृत्ति कम होती तो गतिज ऊर्जा भी कम हो जाती है। लेकिन ध्यान रहे इतनी लैम्डा नहीं बढ़ा दी जाए कि आवृत्ति दिल्ली आवृत्ति से कम हो जाए, तब तो इलेक्ट्रॉन निकलेगा ही नहीं। ऐसा एक क्वेश्चन अपन पहले कर चुके हैं, ध्यान हो तो, कि भाई आवृत्ति आदि कर देने के बाद लैम्डा तीव्रता को बढ़ा रहे हैं तो क्या होगा, कुछ नहीं निकलेगा उसमें। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। देखिए भाई क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, दो भिन्न आवृत्तियों के प्रकाश जिनके फोटोनों की ऊर्जा, ध्यान रहे अब की बार फोटोनों की ऊर्जा कह दी है भैया इसने, फोटोनों की ऊर्जा कितनी कितनी है, 1 और 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। भाई पहले फोटोन की ऊर्जा तो ले लेते हैं अपन, E1 है, ये है 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दूसरे फोटोन की जो ऊर्जा है E टू, ये है 2.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सही है। क्रम से एक धातु को प्रदीप्त करते हैं, यानी उस पर गिरते हैं, जिसका कार्यफलन 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, यानी धातु एक ही है तो कार्यफलन तो फिक्स हो गया 0.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों के अधिकतम चालों में अनुपात क्या होगा? चालों का अनुपात निकाल रहे हैं भैया, क्या है चालों का अनुपात? वी एम वन अपॉन में वी एम टू, अधिकतम चालों का अनुपात ये निकालना है। याद करो जब अपन ने आइंस्टीन की समीकरण पढ़ी थी तब उस समीकरण मैंने बताया था कि आपतित फोटोन की ऊर्जा दो प्रकार से खर्च होती है। एक तो इलेक्ट्रॉन को धातु के भीतर से बाहर निकालने में, जिसे अपन कहते हैं कार्यफलन के रूप में। एक इलेक्ट्रॉन को धातु से भीतर निकालने के अलावा फिर क्या करते हैं, और जो ऊर्जा बच गई उसे क्या करती है, गतिज ऊर्जा प्रदान करती है। यानी कि आपतित फोटोन की जो ऊर्जा है ई, वो होती है धातु का कार्यफलन प्लस अधिकतम गतिज ऊर्जा। यही था ना फॉर्मूला, यही फॉर्मूला था। तो भैया इसके अंदर देखिएगा K M is equal to E minus phi naught होगा कि नहीं होगा? होगा ना, अरे भाई होगा। और के एम का मान इसने वेग की बात कर रहा है, सीधी ऊर्जा की बात थोड़ी कर रहा है। तो भैया अधिकतम गति ऊर्जा का फॉर्मूला क्या लेते आए हो आप? हाफ एम वी एम का स्क्वायर इज इक्वल टू बोलिएगा ई माइनस फाइव है कि नहीं है। अब यहां अपने पास दो स्थितियां हैं। पहली स्थिति के अंदर तो क्या होगा, चलो फॉर्मूला देख लो क्या होगा, हाफ एम, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान तो फिक्स है। पहली स्थिति के अंदर चाल क्या है, V one, half M V one का स्क्वायर हो गया नहीं हो गया। अनुपात ले लो दूसरी स्थिति में हाफ एम वी टू का स्क्वायर बराबर, बोलो क्या लोगे, E one minus phi naught, चलो फाई नोट ले रहे हैं तो फाई नोट ले लो, अपॉन में E two minus phi naught. बोलो सूत्र बन गया नहीं बन गया? ये तो देखो चुपचाप ही कैंसिल हो जाएंगे। अब क्या बच गए हैं आपके पास, ये बच गए हैं भाई। ई वन का मान कितना था, एक है, फाई का मान जीरो पॉइंट फाइव है, ई टू का मान कितना है, टू पॉइंट फाइव है, और इसका मान जीरो पॉइंट फाइव है। <coughs> क्लियर है चीजें? अब देखो इसी में थोड़ा सा ऊपर और अपन बढ़ लेते हैं।
बताइएगा। One minus zero point five point five, सारी स्टेप सोल्व कर रहे हैं भाई। टू पॉइंट फाइव अपॉन में point minus zero point five, two point zero बच गया। इसका मीन्स वन अपॉन में फोर हो गया। लेकिन गलती मत करना, यहाँ पूछा है वेगों का अनुपात, तो ये आपके पास क्या आया है, we one square upon में we to square आया है, यानी कि we one upon में we to, तो इसका रूट निकाल दोगे तो वन रेशियो क्या आ गया, टू। तो देखिए कौन सा ऑप्शन आ रहा है, कौन सा है ये, थर्ड है क्या, ये लो भाई थर्ड आ गया, हाँ? और थोड़ा सा बड़ा कर दें, इतना बड़ा ठीक है। अरे ये क्वेश्चन ही गायब हो जाएगा ऐसे नहीं तो फिर दिख रहा है ना आराम से, ये नोट कर लो। हो गया ये। अब देखिएगा भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपने पास। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ गए ना अपन, नाइन के बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखो। Question number ten simple theory question है। एक कण जिसका स्थिर द्रव्यमान शून्य है, स्थिर द्रव्यमान शून्य यानी कि विराम द्रव्यमान शून्य, अब भैया विराम द्रव्यमान शून्य किसका लिखा रखा है मैंने आपको, याद करो, फोटोन। फोटोन का विराम द्रव्यमान शून्य है, गतिक द्रव्यमान होता है, उसमें संवेग भी होता है और उसमें ऊर्जा भी होती है। याद करो संवेग P बराबर E अपॉन में C, दो एग्जाम्पल मैंने कराए थे उस पर बेस। और ऐसा क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में पिछली बार 2018 में आया हुआ था, संवेग ऊर्जा पर संबंध पर आधारित फोटोन के, जो अपने क्वेश्चन सोल्व भी किया था क्लास में। तो यानी विराम द्रव्यमान शून्य इसका और संवेग अशून्य है, इसका मतलब कण कौन है भाई, फोटोन हो गया कि नहीं हो गया? और फोटोन का वेग किसके बराबर होता है, प्रकाश के वेग के बराबर। तो बताओ सी प्रकाश का निर्वात में वेग के बराबर, सी से अधिक सी से कम, अनंत की ओर बताओ कौन सा ऑप्शन आ गया, प्रकाश में निर्वात में वेग के बराबर। पहला ऑप्शन आ गया नहीं आ गया? क्योंकि कण अपन ने कैसे पहचाना, फोटोन है क्योंकि अशून्य है द्रव्यमान, सॉरी द्रव्यमान शून्य है लेकिन संवेग अशून्य है, यानी कि कण क्या है, फोटोन, और फोटोन का वेग क्या होता है, निर्वात में प्रकाश के वेग के बराबर होता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएं। क्वेश्चन नंबर 11 को देखो आप। एक फोटोन, ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो थोड़ा कभी-कभी आपको कंफ्यूज कर सकता है, है ना। ऑप्शन में कैसे कंफ्यूज करेगा वो देखेगा। क्वेश्चन आपके सारे बड़े अच्छे क्वेश्चन बन गए। एक फोटोन, एक इलेक्ट्रॉन और एक यूरेनियम नाभिक, सभी की समान तरंग दैर्ध्य है, समान तरंग दैर्ध्य है, यानी तरंग दैर्घ्य कह दी। सबसे अधिक इनमें से ऊर्जा किसकी होगी? अब ध्यान दो, अब अपन को वो रिश्तेदारी देखनी है जिसमें तरंग दैर्ध्य के साथ साथ कौन आ रही हो, ऊर्जा आ रही हो। तरंग दैर्घ्य के साथ साथ कौन आ रही हो, ऊर्जा। और वो फॉर्मूला अब आपको ढूंढना है, कौन सा फॉर्मूला था देखिएगा, lambda is equal to H upon में root of two M E होता है कि नहीं होता है। आपसे क्या पूछा है, लैम्डा तो दे रखी है, ई पूछा है, तो चलो ई को बना लेते हैं, दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए ताकि रूट हट जाएगा ना। तो lambda square is equal to H का स्क्वायर अपॉन में टू एम ई बन गया कि नहीं बन गया, बोलो क्या किया है मैंने, दोनों साइड का स्क्वायर कर दिया। इसका मतलब ई बराबर क्या सूत्र हो गया बताओ, एच स्क्वायर अपॉन में टू एम, और ये क्या हो गया भैया, लैम्डा का स्क्वायर हो गया कि नहीं हो गया, देख लो। क्लियर है चीज? अगर चीज क्लियर है तो फिर देखो वापस से इसमें अब वो देखना है आपको, मैंने तरीका सिखा रखा है कि जो कांस्टेंट है उसको पकड़ के चलना है। यही चीज सीखने की थी सवालों में कि कांस्टेंट कौन कौन है बताओ। एच कांस्टेंट है क्या, दो कांस्टेंट है, है। लैम्डा कांस्टेंट है क्या, है। कैसे, सभी की समान तरंग दैर्ध्य है भैया, तो लैम्डा भी समान है। इसका मतलब ये हो गया कि आप यूँ कह सकते हो E is proportional one upon में एम हो गया कि नहीं हो गया, बताओ। जिसका एम कम होगा, जिसका एम कम होगा उसकी ऊर्जा क्या होगी, ज्यादा होगी। यानी कि जिसका एम कम होगा उसकी ऊर्जा क्या हो गई, ज्यादा हो गई। लैम्डा समान होने वाले केस में कितना ऑपोजिट रिजल्ट आ रहा है। अब अपने क्वेश्चन को अपन अब देखें। अब आप सोचोगे सर इनमें तो सबसे कम वाली जो है, सबसे कम द्रव्यमान तो इलेक्ट्रॉन का होता है, तो इलेक्ट्रॉन आंसर हो जाना चाहिए। बात तो कहना सही है। अब जरा गौर फरमाओ, इसके अंदर ऑप्शन के अंदर जो दे रखे हैं कई बार क्वेश्चन उसके हिसाब से भी चेंज हो जाता है, अपने सोचने से नहीं होता, ऑप्शन पे भी डिपेंड करता है। अरे भाई सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाए हवा महल कहाँ है, आप कोई कहेगा सर जयपुर में है, गलत थोड़ी कहा उसने। कोई कह रहा है भारत में है, गलत थोड़ी है। राजस्थान में कह देगा, गलत थोड़ी है। वो कहेगा चौपड़ पे है, वो भी गलत नहीं है ना। लेकिन वो ऑप्शन कौन से आ रहे हैं तब पे डिपेंड कर रहा है। अगर इन ऑप्शन में चारों ऑप्शन होते तो फिर चौपड़ हो गया ना, सबसे छोटी इकाई। अगर चौपड़ नहीं होता तो फिर जयपुर सही हो जाता, और अगर जयपुर ऑप्शन नहीं होता तो फिर राजस्थान, फिर इंडिया, और उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन होता था फिर वही सही होता, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और नहीं तो उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन सही हो जाता अगर लास्ट में एक ऑप्शन वो डाल देते तो, लेकिन वो है नहीं, लेकिन वो है नहीं भी हर बार लड्डू थोड़ी मिलेगा। तो वैसे यहां देखो, अब आ जाओ, अब अपन एम की बात करें, आ जाओ भैया कहानी में। इनमें से ऊर्जा होगी फोटोन की। अरे यार फोटोन का तो विराम द्रव्यमान होता ही नहीं है, शून्य हो गया। अब ये तो मामला उलझा दिया इसने, शून्य हो गया। अगर द्रव्यमान शून्य लेंगे फिर तो, तो मामला बहुत ज्यादा ऊर्जा हो गई इसकी, तो अनंत हो गई। इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की बात जमती है, यूरेनियम नाभिक भी इसके साथ जचता है। अगर फोटोन नहीं होता, फोटोन नहीं होता ऑप्शन में तो आंसर इलेक्ट्रॉन हो जाता। लेकिन अब मामला आ गया है किसका, फोटोन का। इसका मतलब चौथे ऑप्शन की ओर ध्यान देना ही पड़ेगा। और सबसे पहले फोटोन को टिकाया है इसमें, जबकि तीसरे नंबर पे होना चाहिए था एक क्रम में, सही रहता ना। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन पहले दिखते टिक हो जाता हो। अब आ जाओ चौथे ऑप्शन, तरंग दैर्ध्य और कणों के गुण पर निर्भर। तरंग दैर्ध्य और कणों के गुण पर निर्भर, इसका मतलब ये मामला फोटोन की वजह से किस ऑप्शन पे चला गया अब, चौथे ऑप्शन पे। समझ गए कारण? तो इसलिए यहां अपने पास ये होगा, अगर फोटोन नहीं होता तो ऑप्शन क्या होता, इलेक्ट्रॉन होता।
तो यहाँ पर ये तरंग दैर्ध्य अगर इनका मान दे रखा होता, इन्होंने मान दे रखा होता है, मतलब उसके गुण का मतलब उसका द्रव्यमान भी दे रखा होता, तो उस पर डिपेंड हो गया कि नहीं हो गया? इसका मतलब अब अपना आंसर किस पे चले गया, चौथे ऑप्शन में चला गया, जब तक ये चौथा ऑप्शन नहीं था। अगर ये तीसरे नंबर पे फोटोन होता और अगर अपन नहीं देखते तो इलेक्ट्रॉन टिक कर देते, गलत हो जाता हो। अगर इसी ऑप्शन में फोटोन की जगह सपोज करो अल्फा कण होता, तब आप ऑप्शन क्या होता? फोटोन की जगह अगर अल्फा कण दिया हुआ होता तो बोलो, तब तो इलेक्ट्रॉन होता, क्योंकि अल्फा कण तो चार गुना है प्रोटॉन का भी, समझ गए? तो ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर बन गया अपना। क्लियर चीज ये? अब देखो, अगर यही क्वेश्चन अगर आपसे फिर दोबारा पूछा जाए और उसके अंदर अगर ये कण के नाम दे रखे होते हैं, प्रोटॉन, अल्फा कण, ड्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, फिर बताओ इलेक्ट्रॉन आ गया नेचुरल है, क्योंकि सबसे कम द्रव्यमान उसी का है, है ना? तो नोट कर लीजिए आप इसे।
सर इसमें फोटोन क्यों नहीं आंसर?
क्या फोटोन का विराम द्रव्यमान ही शून्य होता है, उसको इंक्लूड ही नहीं कर सकते अपन, कैसे ले बताओ फिर? इसीलिए क्या आ गया, गुण पर आ गया है, तो सीधा मामला ही, मामला अपना आप ही शिफ्ट हो गया। कहां पर शिफ्ट हो गया? गुणों के ऊपर शिफ्ट हो गया है, रीजन आ गया ना। और अगर हाँ एक लास्ट ऑप्शन और होता तो फिर और कुछ हो जाता। हो गया ये। अब देखिए भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। तो ये चीजें आप अपने तरीके से नोट कर लेना कि अगर फोटोन की जगह कोई अन्य दूसरा भौतिक कण होता, क्योंकि फोटोन तो भौतिक कण है ही नहीं भाई, द्रव्य कण थोड़ी है फोटोन, कोई भौतिक कण होता तो आंसर इलेक्ट्रॉन हो जाता, ठीक है ना। अपने तरीके से नोट कर लेना, क्वेश्चन जरूरी नहीं यही आए, चेंज हो सकता है भाई। क्वेश्चन सोल्व करने का मीन्स क्या है, उसके आसपास के कॉन्सेप्ट को भी अपन को लपेटना है, क्लियर करना है। क्वेश्चन हल करने का मतलब ये है। क्वेश्चन नंबर इलेवन के बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, इलेक्ट्रॉन तथा पॉजिट्रॉन। ये तो अच्छा क्वेश्चन बन गया भाई, पॉजिट्रॉन आ गया इसमें कि समान ऊर्जा है, ये लो भाई ऊर्जा समान है, तो इनकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का अनुपात क्या होगा। पहले तो ये देखो भाई किसको समान कहा है, ऊर्जा को। फिर दूसरा ये देखना है कि उन कणों के नाम क्या-क्या है, बस दो चीजें चाहिए। अब अपन को डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य का वो फॉर्मूला लेना है जिसके अंदर कौन आ रहा हो, ऊर्जा आ रही हो। सही है, थोड़ी देर पहले लिया था आपने, क्या था बताओ, lambda is equal to H upon में root of two M E.
अब यहाँ गौर करने वाली बात क्या है बताओ? समान ऊर्जा है, ई कांस्टेंट है कि नहीं है? गौर करना, ई को कांस्टेंट, मैंने हमेशा क्या कहा है, जो कांस्टेंट है उसको पकड़ के चलना है। एक तो आपके पास इसके अंदर भाई देखो ई कांस्टेंट है, बिल्कुल सही बात है, ये कांस्टेंट है, है कांस्टेंट। फिर बताओ एच कांस्टेंट है क्या? दो कांस्टेंट है क्या? क्योंकि दो तो आंकिक संख्या हमेशा कांस्टेंट होती है, दो का मान दो ही होगा, आठ थोड़ी हो जाएगा। अब बताओ एम कांस्टेंट है क्या? नहीं है एम कांस्टेंट। वापिस से सोचो,
इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन का सेम होता है।
इलेक्ट्रॉन के बाद दूसरे कण का नाम देखें आप, पॉजिट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का ऑपोजिट कण होता है, यानी इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और पॉजिट्रॉन का द्रव्यमान बराबर होता है। समझ रहे हो मेरी बात को? यानी कि आवेश का फर्क है, इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश है तो उतने ही परिमाण का पॉजिट्रॉन पर क्या है, धनावेश है, बाकी द्रव्यमान समान है, बस नाम में ही काम हो गया इसका। तो इसका मतलब द्रव्यमान भी कांस्टेंट, सब कुछ कांस्टेंट, इसका मतलब लैम्डा भी कांस्टेंट, यानी इनकी तरंग दैर्ध्य का अनुपात क्या हो जाएगा, लैम्डा इलेक्ट्रॉन। और अगर लैम्डा पॉजिट्रॉन अगर ये पूछ रहे हैं तो ये एक अनुपात एक आएगा कि नहीं आएगा? आ गया कि नहीं आ गया? क्वेश्चन कितना प्यारा क्वेश्चन बन गया, देख लो। थर्ड ऑप्शन आ गया नहीं आ गया, जिसको अपन विचार ही नहीं कर सकते थे, क्योंकि अपन तो ये फॉर्मूला लगाते और सही लगा रहे हैं, गलत नहीं लगा रहे फॉर्मूले को, क्योंकि ऊर्जा समान है, एच समान, लेकिन द्रव्यमान की तरफ ध्यान जाता ही नहीं। जबकि इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन के द्रव्यमान क्या होते हैं, एक समान होते हैं, ध्यान रखिएगा, नोट कर लो इसे। कितनों ने गलत सही किया है क्वेश्चन है? सही किया गलत किया? सही किया है, चलो अच्छी बात। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ जाएं अब। तो इनकी तरंगदैर्ध्य क्या होगी, समान, क्योंकि ये सब के सब क्या हो गए हैं, कांस्टेंट हो गए हैं, समान आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं भैया, देखो थर्टीन क्या कह रहा है, दो फोटोनों की ऊर्जाओं का अनुपात एक अनुपात दो है, उनके संवेगों का अनुपात क्या होगा। अरे भाई ये तो दो हज़ार अठारह सेकंड ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है, है ना, सेकंड ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है लेटेस्ट। अब देखो भैया संवेग और ऊर्जा का अनुपात संबंध अपन को पता होना चाहिए। संवेग P बराबर E अपॉन में C। अब सुनो, इनकी ऊर्जाओं का अनुपात, ऊर्जा अलग है लेकिन C तो दोनों का समान है ना, क्योंकि ये किसके लिए कहा है इसने, दोनों ही फोटोन है, और फोटोन की ऊर्जाएँ कैसी है, अलग-अलग हैं, लेकिन वेग तो समान है कि नहीं है, क्योंकि फोटोन का वेग प्रकाश के वेग के तुल्य होता है। सी कांस्टेंट हो गया, इसका मतलब P is proportional E हो गया। तो बताएँ यानी कि P1 अपॉन में P2 is equal to क्या हो गया, E1 अपॉन में E2। E1 अपॉन में E2 आपको दिया हुआ है भाई, देख लो आप, E1 अपॉन में E2 कितना दिया हुआ है, एक अनुपात दो दिया हुआ है ना, तो आंसर यही आ गया एक अनुपात दो, जिसके बारे में अपन विचार नहीं कर सकते थे। ये लो हो गया, यानी वही आंसर आ गया जो अनुपात था ऊर्जाओं का। ऐसे लॉजिकली क्वेश्चन आते हैं अच्छे अपने पास। हो गया क्वेश्चन ये, हटा दें। क्वेश्चन नंबर 14 पे आओ। देखो भाई क्वेश्चन नंबर 14 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप तरीके से सोचोगे तो। नोट्स में ऐड कर लेना इस क्वेश्चन को, इतना अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, एक प्रोटॉन है, सुनना आप, एक क्या है, न्यूट्रॉन है, है तो कण, इसका मतलब कण का नाम लेते ही ये मान लो आपको द्रव्यमान दे दिया इसने, द्रव्यमान दे दिया है। एक इलेक्ट्रॉन है, ये लो, और मजे कर दिए। फोटोन शब्द नहीं दिया, नहीं तो गड़बड़ कर देता है, क्योंकि फोटोन के साथ रहता नहीं है, अलग फैमिली का है वो। तथा एक अल्फा कण है, ये लो, ये भी इजी कर दिया। सभी अनापेक्षीय है, समान ऊर्जा के हैं। ये, ये सबसे बड़ा हिंट है आपके पास कि ये किसमें है, समान ऊर्जा के, यानी कि जो जो समान दे रखा होता है उसी को पकड़ के चलना होता है न्यूमेरिकल में। तो तब इनकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्यों की सही तुलना है। ए, एक हिंट और दे दिया, न्यूट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर मान लें। अब चलो अपन ऊर्जा समान है तो पहले तो वो रिश्तेदारी ढूंढो जहाँ तरंग दैर्ध्य और ऊर्जा में रिश्तेदारी आ रही थी, जिसके अपन ने बहुत सारे क्वेश्चन तो अभी कर लिए हैं। तो अब देखो भाई, वो रिश्तेदारी ये थी, lambda is equal to H upon में root of two M E थी कि नहीं थी। ऊर्जा समान है, एच समान है, दो समान है, केवल चेंज कौन है, एम है, चेंज केवल एम है। इसका मतलब lambda is proportional one upon में रूट ऑफ एम हुआ कि नहीं हुआ।
क्लियर हो गई चीज। एक ही फॉर्मूले देखो कितने टाइप्स के क्वेश्चन बन गए अपने पास। इसका मतलब जिसका एम कम होगा उसकी लैम्डा ज्यादा होगी इस केस में, एंड जिसका एम ज्यादा होगा उसकी लैम्डा कम होगी, और जिनका एम बराबर होगा उनकी लैम्डा बराबर होगी। तो सबसे पहले तो ये देखो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का द्रव्यमान इसने समान कहा है, तो पहले तो न्यूट्रॉन प्रोटॉन का द्रव्यमान यानी उनकी लैम्डा भी बराबर होनी चाहिए। तो कहां कहां है भैया, देखो प्रोटॉन न्यूट्रॉन और कौन सा है प्रोटॉन, देख लो भैया न्यूट्रॉन प्रोटॉन के लिए लैम्डा बराबर आ रही है क्या कहीं? देखो कहीं ना कहीं तो बराबर कर रखी होगी ना, नहीं कर रखी है क्या? चलो आप आंसर ढूंढना, मैं पहले पूरे आंसर को क्वेश्चन को सोल्व कर दूं। इनकी तरंग दैर्ध्य का क्रम निकाल देता हूं। सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होगी बताओ? सबसे कम लैम्डा किसका है? इलेक्ट्रॉन का। तो इलेक्ट्रॉन की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगी कि नहीं होगी? पहली चीज क्लियर है। फिर इसके बाद दूसरे कण कौन से आ रहे हैं भाई? प्रोटॉन आ रहा है, न्यूट्रॉन आ रहा है, दोनों का द्रव्यमान बराबर है कि नहीं है? यानी कि न्यूट्रॉन की तरंग दैर्ध्य और प्रोटॉन की तरंग दैर्घ्य क्या होनी चाहिए? बराबर, लेकिन इलेक्ट्रॉन से क्या होनी चाहिए? कम। अब है एक कण और है अल्फा कण, और अल्फा कण का द्रव्यमान तो सबसे ज्यादा, प्रोटॉन का भी चार गुना, प्रोटॉन का भी चार गुना अल्फा कण का, ये तो अपन लिख चुके हैं सारी बात। इसका मतलब इसकी लैम्डा तो क्या होगी? सबसे कम होगी। आ गया सीक्वेंस, नहीं आ गया? यानी कि इलेक्ट्रॉन की सबसे अधिक, न्यूट्रॉन प्रोटॉन की क्या लेंगे अपन? बराबर, और अल्फा कण की सबसे कम। इसको देख लो अब सीक्वेंस कौन सा आ रहा है, इसमें ऑप्शन में नहीं है, मतलब टाइप होने में मिस्टेक है क्या? टाइप होने में अगर मिस्टेक है, देखो भाई यहां पर तो लैम्डा ई लेस देन कर रखा है, पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। देख लेते हैं फर्स्ट वाले में, देखो भैया यहां ये भी गलत है। क्यों गलत है? देखो क्योंकि यहां पर आप देखो लैम्डा ई को बड़ा कर रखा है लैम्डा अल्फा से, और लैम्डा ई से कम है, ये बिल्कुल सही है भैया, ये बात सही है, फर्स्ट सही है ना, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। ये ये लो भाई, एक मिनट देख लेते हैं, रुको अपने ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे अपन। प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बराबर है, सही है, लेकिन प्रोटॉन न्यूट्रॉन सुनो इसमें गड़बड़ है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की बड़ी कर रखी है किससे? इलेक्ट्रॉन से, जो कि पॉसिबल ही नहीं है। इसका मतलब ये भी पॉसिबल नहीं है। फिर आ जाओ इस पे, इसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के बराबर कर रखी है, संभव ही नहीं है। इस पे आ जाओ, यही बच रहा है लास्ट, इसमें तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के बराबर कर रखी है, ये भी संभव नहीं है। यानी कि ऑप्शन ही इसका नया है, और वो ऑप्शन क्या है? ये है। नोट कर लो क्वेश्चन में, ठीक है ना, टाइपिंग मिस्टेक है, चारों ऑप्शन पॉसिबल नहीं है।
जो आंसर की में सेकंड
इस सेकंड दे रखा है, इसका मतलब इसका सुनो, सेकंड दिया हुआ है ना, तो इसका सीक्वेंस यूँ हो गया है। देखो अल्फा न्यूट्रॉन को बराबर कर रखा है ना, इसका मीन्स ये है कि अल्फा कण की जो लैम्डा है वो सबसे कम है, उससे अधिक न्यूट्रॉन प्रोटॉन की है, फिर ये यूँ है। समझ गया आप? हाँ, टाइपिंग में सीक्वेंस में क्रम बदल गया फिर, है ना, इसमें टाइपिंग सिस्टम बदल गया क्रम, है ना। आपकी सीट में तो सही है ना सीक्वेंस, तो आपकी सीट में ये सीक्वेंस होगा, देख लो आप, है ना। तो ये सीक्वेंस करके आप करेक्शन क्या कर लेंगे, ये ऑप्शन कर लेंगे, ये चेंज करके, है ना। आप अपनी सीट के अंदर ये ऑप्शन जो है ना आपके पास सीट के अंदर देखो ये ऑप्शन होगा शायद, है ना, ये लेस देन, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, देख लो आप, हो गया ना ये सेकंड हो गया अपना आप ही। भाई कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए अपना क्वेश्चन का, अपना आप पकड़ लेंगे। आप देखो 2010 या 11 का जो सेकंड का पेपर था उसके अंदर एक रोटेशनल मोशन का एक क्वेश्चन था, उस क्वेश्चन में मिस्टेक थी पेपर के अंदर, लेकिन मजाल है किसी स्टूडेंट ने कहा हो कि क्वेश्चन में गलती है, क्योंकि क्वेश्चन ही पता नहीं चला क्वेश्चन क्या था। भाई किसी ने रिट नहीं लगाई, किसी ने कुछ नहीं किया कि उसमें लाइन अगर अपन डॉट डॉट कर देंगे तो अलग अलग मीनिंग आएगा और फुल लाइन होगी तो अलग रिजल्ट मीनिंग आएगा। और एक क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक थी ऑप्शन के अंदर, लेकिन किसी ने रिट नहीं लगाई क्योंकि पता चलेगा जब तो सही करेगा, उसे बताएगा वो। तो इसी तरह से यहाँ इस क्वेश्चन में तो अपन ने तो करेक्ट आंसर निकाल लिया और अपन ने ये भी देख लिया कि आपके पास जो सीट है उसके अंदर जो क्वेश्चन सीट मिली है उसमें तो ऑप्शन ये है, बिल्कुल सही है, ये क्रम है, लेकिन इसको यहाँ जो पीडीएफ बनाने में यहाँ मिस्टेक हो गई। क्लियर है? तो ये अपने पास क्वेश्चन नंबर कितना था, 14। क्लियर हो गया ये अच्छा क्वेश्चन था, एक बेहतरीन क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, क्वेश्चन नंबर 15, बहुत ही प्यारा और अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन दो कॉन्सेप्ट को मिलाकर के बनाया हुआ क्वेश्चन है, दो कॉन्सेप्ट को मिलाकर के बनाया हुआ क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप स्पेशली ध्यान रखिएगा, अच्छा क्वेश्चन है ये। देखो कैसे, एक कण को कैपिटल एच ऊंचाई से गिराया जाता है, ऊंचाई के फलन के रूप में कण की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य समानुपाती है, यानी कि लैम्डा को एच के साथ शामिल करना है। आप सर लैम्डा को एच के साथ शामिल करना है, कैसे करेंगे? देखो मैं बताता हूं। लैम्डा का ये फॉर्मूला तो आपने पढ़ा हुआ है कि नहीं है, एच अपॉन में एम वी। बताओ एक कण है तो एक ही कण है, इसका मतलब एम कांस्टेंट है उसका, एच यहां पर स्मॉल एच क्या है, प्लांक नियतांक, ये भी कांस्टेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि lambda is proportional one upon में वी हुआ कि नहीं हुआ।
अब सोचेंगे सर we ऊंचाई के साथ क्या रिश्तेदारी है? याद करो आपने अगर किसी क्लास में पढ़ा है गति वाले चैप्टरों में गति की तृतीय समीकरण है याद थोड़ी बहुत? जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे गिरती है तो उसका जो अंतिम वेग लेते हैं, चलो मैं गति की तृतीय समीकरण ही बता दूं, याद करो ये थी v square is equal to U square plus two G, ऊंचाई को कैपिटल एच ले रहे हैं अपन अब ऊपर से गिरने वाली वस्तु के लिए। ऊपर से गिरने वाली वस्तु के लिए प्रारंभिक वेग क्या होता है? जीरो होता है, यानी उसका जो वेग है वो v is equal to root of क्या है? टू जी एच है, है कि नहीं है? इसका मतलब इज प्रोपोर्शनल वन अपॉन में बताओ क्या बन गया है भाई, इसको तो अपन यहां ले लें अपन, देखो is equal to small H upon में, अपॉन में रूट ऑफ क्या ले लेंगे बताओ, टू जी कैपिटल एच। इसका मतलब यहां देखो प्रोपोर्शनल में क्या आ जाएगा, वन अपॉन में रूट ऑफ कैपिटल एच हो गया कि नहीं हो गया? आ गया ना, रूट ऑफ कैपिटल एच हो गया ना। इसका मतलब लैम्डा पूछिए ना इसने, डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य पूछिए, तो बताओ lambda is proportional one upon में रूट ऑफ कैपिटल एच अगर हो रहा है तो इसका means lambda is proportional H की पावर माइनस हाफ कह सकते हो इसे। कैसे? रूट का मतलब पावर हाफ हो गई ना, रूट का मीन्स क्या हो गई, पावर हाफ, ऊपर लाएंगे तो माइनस में हो गई। बताओ कौन सा ऑप्शन आ रहा है? फोर्थ ऑप्शन आ गया। कितना प्यारा क्वेश्चन था, है ना। दो कॉन्सेप्ट अपने पास इसमें अप्लाई हो रहे हैं, तो अपने पास इसमें पंद्रह क्वेश्चंस अपने पास क्लियर हो गए हैं आज इसके, ठीक है ना। अच्छे क्वेश्चंस थे, आगे के पांच क्वेश्चन है वो भी अच्छे क्वेश्चन है। मैं करा दूं कंटिन्यू, करा दूं, पांच क्वेश्चन और बच रहे हैं, हो गए।
देखो ये क्वेश्चंस ऐसे हैं, अपने नोट्स में इनको ऐड कर लेना, एक्स्ट्रा जो क्वेश्चन मिल रहे हैं अच्छे क्वेश्चंस लॉजिकली हैं। अपन ने यहाँ पर देख लिया कि वेग की ऊंचाई पर निर्भरता किस तरह से थी, वो निकाली अपन ने, फिर वेग को अपन ने यहाँ चिपका दिया उसकी जगह, निर्भरता देख ली। और इसी टाइप के ये आपके लेवल के क्वेश्चन है, कहीं जटिल कैलकुलेशन नहीं है इनमें, बस कॉन्सेप्ट है। वो अपने पढ़ा था जब क्वेश्चन किए थे, अपने सीखी थी ये चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए अपन, देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। सिक्सटीन देखें, एक अल्फा कण है और एकदा आयनिक, अच्छा बी ई एट है भाई, ये अल्फा कण का भी बड़ा भाई है, है ना, को समान विभवांतर। अब की बार नया क्वेश्चन आ गया है, समान विभवांतर, और जिसको समान दे रखा होता है, मैंने बता रखा है, उसको पकड़ के चलना होता है कि नहीं होता है। ट्रिक है ये, मान लो न्यूमेरिकल सोल्व करने की। अगर विभवांतर समान दे रखा है और अब पूछ रहे हैं इनकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्यों का अनुपात क्या है, बताओ। विभवांतर के रूप में फॉर्मूला देखो, lambda is equal to H upon में root of two M Q V, capital V है भाई ये, और कैपिटल वी का मतलब विभवांतर। अब बताओ इस क्वेश्चन में समान क्या क्या है? कांस्टेंट एच है क्या? है, दो है, बिल्कुल है। फिर इसके बाद कैपिटल वी है, वो भी है। सर क्लास के बाद बात करता हूँ सर। अब देखो इसी के अंदर अगर v है वो भी कांस्टेंट है, लेकिन m और q कांस्टेंट नहीं है, क्योंकि अल्फा कण का m अलग है, BE का अलग है। तो यानी कि पहले तो ये देखो निर्भरताएं क्या बनी हैं, यही तो बनाना सीखना है। लैम्डा इज प्रोपोर्शनल वन अपॉन में रूट ऑफ एम क्यू, यानी अब की बार क्यू की भी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है। इनका अनुपात पूछा है, पहले कौन है अल्फा, बाद में कौन है बीई है, तो यानी कि लैम्डा अल्फा अपॉन में लैम्डा बीई, बेरिलियम कह दो, इज इक्वल टू बताओ इसको देखते हुए क्या फॉर्मूला बन रहा है, रूट ऑफ, ये तो बनाना सीखना था आपको, बताओ व्युत्क्रमानुपाती है ना, तो क्या लोगे आप इसे M B E Q B E ऐसा ही लिखोगे ना, अपॉन में बताओ एम अल्फा और फिर क्यू अल्फा। अब थोड़ी सी वही पुरानी बात एक बार आपके साथ करते हैं। देखो यहाँ पर कौन सी बात कि अल्फा कण है क्या, याद करो अल्फा कण एच ई फोर टू बता रखा है मैंने, हीलियम का द्विआयनित नाभिक है, हीलियम का क्या है द्विआयनित नाभिक है, है ना। अगर ये हीलियम का द्विआयनित नाभिक है तो अब आप इसमें देखिएगा, यानी कि इसका जो द्रव्यमान है एम अल्फा जो होता है प्रोटॉन के द्रव्यमान का कितना गुना हो गया? चार गुना। द्रव्यमान ऊपर वाले को पकड़ना है। और अगर आवेश की बात करें तो क्यू अल्फा कितने प्रोटॉन है? दो, तो टू, टू क्यू पी हो गया कि नहीं हो गया? अरे दो प्रोटॉन के बराबर आवेश हो गया। ये तो बात हुई किसकी? अल्फा की। अब आ जाओ बीई की, बीई फोर एट है ये, बताओ इसके लिए अगर अपन बात करें तो बताओ एम बी कितना होगा? एम बी ई ऊपर देखो कितना है, आठ, यानी प्रोटॉन के द्रव्यमान का आठ गुना, आठ एम पी हो गया कि नहीं हो गया? फिर बताओ इसके आवेश बताओ क्यू बी ई पे कितने प्रोटॉन हैं? चार, तो प्रोटॉन के आवेश का कितना गुना? चार गुना। अरे ये डबल क्यों हो जाता है? क्योंकि भाई प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान अपन बराबर मानते हैं, तो आठ का मतलब चार इसके पास न्यूट्रॉन और है, लेकिन न्यूट्रॉन पर आवेश होता नहीं है, तो इसलिए तरीका ये याद रखो, नीचे वाला तो किसको शो करेगा? आवेश को, ऊपर वाला द्रव्यमान को, यानी Q B E is equal to क्या हो गया बताओ? फोर क्यू पी हो गया कि नहीं हो गया? प्रोटॉन का चार गुना हो गया ना। अगर ये मान पता पड़ गया तो बस क्वेश्चन हो गया आपका सोल्व। ये लीजिए, देखो एम बी ई कितना रखेंगे बताओ? आठ एम पी रखेंगे ना, हो गया। क्यू बी ई बोलो, फोर, फोर क्यू पी रखेंगे ना, ये लो रख दिया है। एम अल्फा फोर एम पी है, याद रखिएगा ये कि ये चीज आपके धारा का चुंबकीय प्रभाव में भी काम देगी, वहां पर भी ऐसे क्वेश्चन होंगे अल्फा प्रोटॉन वगैरह के। तो एम अल्फा की वैल्यू है four M P. Q alpha बताओ टू क्यू पी, देख लो कहीं कहीं लिखा होगा, मैंने ये लिख रखा ना टू क्यू पी है। अब जो कैंसिल हो रहे हैं उनको कैंसिल कर दो, ये लो भाई क्यू पी से तो क्यू पी कैंसिल हो गया, एम पी से एम पी कर दिया अपने कैंसिल, क्या बच गया बताओ? चार से ये लो भाई चार को भी कैंसिल कर देते हैं, ये ले भाई चार से चार कैंसिल हो जाए, दो से आठ कितनी बार? चार बार, यानी कि रूट ऑफ कितना बच गया? रूट ऑफ फोर अपॉन में वन, कुछ नहीं बचाना। अरे भाई रूट तो निकाल देंगे अपन, है ना, रूट तो निकल जाएगा, तो कितना हो गया? टू रेशियो वन आ गया। कौन सा ऑप्शन आ गया? थर्ड आ गया। अच्छा क्वेश्चन था ना, बस चीजें आपकी पड़ी हुई थी, नए तरीके से पेश हो गया क्वेश्चन। नोट कीजिए क्वेश्चन को, देखो ये चीज आप ध्यान रखिएगा भाई अलग से ना, आगे भी काम आएंगे ना।
कितनों का सही था आप में से ये क्वेश्चन? एक का सही था बस। मनमोहन जी छोड़ दिया गया, ये तो रिस्क लेते ही नहीं है, है ना। विपिन जी थर्ड ऑप्शन बता रहे हैं क्या इसका? अच्छा थर्ड, ये दो अनुपात एक सही है
माइनस मार्किंग भी सर ये पेपर में?
बिल्कुल। नेगेटिव मार्किंग तो हमेशा पेपर में रहेगी, और पेपर पे सबसे पहले हेडिंग में लिखा हुआ है नेगेटिव मार्किंग से बचें। देख लो लिख रखा होगा पहले पहले, नहीं लिख रखा तो लिखवा देंगे, है ना।
नहीं।
<laughs> वैसे लिख रहा होगा, देखो आप ओ एम आर में लिख रहा होगा, कहीं ना कहीं लिख जरूर रहा होगा, ओ एम आर में लिख रहा है ना, आप लिख रहा होगा कि नेगेटिव मार्किंग से बचें, है ना,
होमवर्क से
नहीं वो फ़ोन पच्चीस काटा
क्योंकि जो भाई आया कुछ नहीं बल्कि चले और गया, क्या फायदा, है ना।
ओ एम आर कहाँ है?
कल मिल जाएगी कल। सर ने दिया कल मिल।
भाई ओ एम आर तो रिजल्ट के बाद ही मिलती है, पहले थोड़ी मिल जाएगी, फिर तो भैया पहले चेप देगा उनको भर देगा। हो गया भाई क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आगे बढ़े अपन, नोट कर लिया कि?
माइनस मोड है।
हाँ भैया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो आप, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है, यदि एक फोटोन, यहाँ तो चलो एक ही फोटोन है फिर तो कोई झंझट की बात है नहीं, यानी सारी बात फोटोन करनी है, का संवेग p है तब इसकी आवृत्ति है, क्या पूछ रहे हैं इसके आवृत्ति भैया, है ना, ये अपन से पूछ रहे हैं। तो देखो भैया ध्यान दीजिए, आपने ये फॉर्मूला पढ़ रखा है E is equal to H nu, बोलो पढ़ रखा है नहीं पढ़ रखा, किसका है ये? प्लांक का क्वांटम सिद्धांत, खूब अच्छे से पढ़ा हुआ है। और is equal to M into C square भी पढ़ रखा है, ये किसका है? आइंस्टीन का। ये भी ई के बराबर, ये भी ई के बराबर, अपना तो काम हो गया। ये लो न्यू निकालना है ना, तो बताओ nu is equal to M C का स्क्वायर अपॉन में एच। अब पहले ऑप्शन में ढूंढो, नहीं है ना, लेकिन इसने क्या कहा है, संवेग पी। ये लो भाई क्या दिक्कत है, m into C into C लिख सकता हूं मैं इसे। अब लिखते ही देखो आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। m into सी, एम क्या है द्रव्यमान, सी क्या है वेग, और द्रव्यमान इंटू वेग संवेग। तो ये लो भैया ये हो गया P और ये हो गया C, यानी PC अपॉन में H। चेक करो कौन सा ऑप्शन आ रहा है, दूसरा इसमें CP अपॉन में H है, सही है क्या? अरे आगे पीछे लिखते क्या फर्क पड़ता है।
तो पीसी अपॉन में एच कह दो या सीपी अपॉन में एच कह दो, बात एक ही है। नोट कीजिएगा, ये तो सही होगा शायद सभी का ना, किया ही नहीं है ना। चलो भाई अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। हाँ अमित वर्मा जी कह रहे हैं ओएमआर में था, बिल्कुल सही है भाई, नेगेटिव मार्किंग वाली बात थी आपकी ओएमआर में ना, तो नेगेटिव मार्किंग से तो बचते ही रहना है। कई बार सिलेक्शन का चक्कर इस नेगेटिव मार्किंग के चक्कर में हो जाता है। रीट में ये तो फ़ायदा था कम से कम, है ना, रीट में कम से कम ये तो फ़ायदा था, बोले पाँच में तुक्के लगाए, दो तो सही थे, तीन गलत हुए तो क्या हुआ, और यहाँ उल्टा हो जाएगा। तो अब देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 के बाद अपन आते हैं 18 पे। ये तो फॉर्मूला है भाई, तापमान टी पर उष्मीय साम्यावस्था में न्यूट्रॉन की डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य है। देखो ध्यान दीजिएगा, एक मिनट बता रहा हूं मैं, ध्यान दीजिएगा। अगर तापीय साम्य कहते हैं तब तो डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य न्यूट्रॉन की ये लेते हैं अपन 25.2 अपॉन में रूट ऑफ टी एंगस्ट्रॉम। लेकिन प्रासंभवीय ऊर्जा दे रखी हो, प्रासंभवीय ऊर्जा के रूप में न्यूट्रॉन कह रखा हो, तब ये लेते हैं तीस दशमलव आठ तीन पांच बटे में रूट ऑफ टी एंगस्ट्रॉम। अब देखो इसने तापीय तापमान टी पर उष्मीय साम्यावस्था वाली बात करी, यानी कि आंसर ये आना चाहिए पच्चीस दशमलव दो बटे रूट ऑफ टी, चारों में कहीं नजर नहीं आ रहा, सब में तीस ही तीस है, इसका मतलब उसके लिए इन दोनों में अंतर पता नहीं है, उसके लिए आंसर ये है। समझ गए, छोड़ना नहीं है ऐसे क्वेश्चन को, मैंने बताया ना। तो अब देखो इसका मतलब इसके आधार पर आंसर ढूंढना है, क्योंकि है तो ये तो न्यूट्रॉन के लिए भी तो ये। अब यह तीस दशमलव आठ तीन पांच इससे कौन मैच कर रहा है, फोर्थ ऑप्शन आ गया, ये लो, ठीक है ना, यही टिक करना है। जबकि होना क्या चाहिए था, प्रेस संभाव्य ऊर्जा, या फिर उसमें साम्य है तो पच्चीस दशमलव दो होना चाहिए था, परंतु ऑप्शन में चारों में से कोई सा है नहीं। अगर एक ऑप्शन होता उपरोक्त में से कोई नहीं फिर तो वो होता, लेकिन वो है नहीं तो इन्हीं में से छांटना है। अरे भाई वही बात है, आपको तो गुड बेटर बेस्ट वाले ऑप्शन वाली बात है। फिर आ जाए नेक्स्ट पे, देखो 18 पे, 19 देखो, डी ब्रोगली की परिकल्पना के अनुसार इलेक्ट्रॉन है, क्या बताया उसने, कण कहा था क्या या तरंग कहा था, एक और दो दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। भाई डी ब्रोगली ने यह कहा था कि गतिमान कण तरंग की भांति व्यवहार करता है, यानी कण तो कण है ही है, लेकिन तरंग का गुण भी है। तो कौन सा टिक होगा, कौन सा तीसरा आ गया इसमें, अरे ये क्या दब गया इसका, यानी कि तीसरा ऑप्शन आ गया कि नहीं आ गया इसका, आ गया तीसरा।
तारा जी क्या पूछ रहे हैं, सर मेरे अभी, मैंने अभी ज्वाइन की है क्लास, क्वेश्चन नंबर छः का आंसर क्या बताया, प्लीज़ रिपीट। तो क्वेश्चन नंबर छः को अपन लास्ट में लेते हैं, अभी पहले क्वेश्चन पूरा कर लें, है ना। क्या था क्वेश्चन नंबर छः?
फर्स्ट ऑप्शन वो ऑप्शन गलत था ना फोर।
किसी प्रकार से
अच्छा ऑप्शन मिस्टेक था, फर्स्ट ऑप्शन है ना, अभी देख लेंगे वापस उसे ना। देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाए, ये तो क्लियर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो, डेविसन जर्मर प्रयोग में सिद्ध हुआ, बताओ प्रकाश की तरंग प्रकृति, प्रकाश की कण प्रकृति, दोनों एक तथा दो, ने एक और ने ही दो। मैं एक्सप्लेनेशन पूछूँगा इसका। डेविसन जर्मर प्रयोग अपन ने पढ़ लिया है, वो डायग्राम बनाया था बड़ा अच्छा सा, है ना। अब बताओ फटाफट से क्या होगा। तारचंद जी अभी क्वेश्चन नंबर को अपन देखते हैं, सिक्स को और फर्स्ट को भी देखना है, दो क्वेश्चन बाकी है अभी, तो अपने सिक्स को आपको वापस देख लेंगे। बताओ क्या आएगा, ध्यान करो, डेविसन जर्मर प्रयोग ने प्रकाश की तो बात ही नहीं की थी, वहाँ तो सारी बात इलेक्ट्रॉन की थी। उसने तो ये प्रूफ किया था कि इलेक्ट्रॉन कैसा व्यवहार कर रहा है, तरंग की तरह। अब बताओ आंसर, हिंट दे दिया मैंने,
फोर।
न एक और न ही दो, क्योंकि उसने प्रकाश के बारे में कहां बताया भाई, उसने प्रकाश की तो बात ही नहीं की, उसने किसकी बात की थी, इलेक्ट्रॉन की। तो बीसवां अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब एक क्वेश्चन अपन ने पहले क्वेश्चन में जो करेक्शन था पहले वो देखो, वो देखें अपन पहले क्वेश्चन में आ जाए। देखो फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, थर्टीन ट्वेल्व आ गया, इलेवन है, टेन है, एट सेवन सिक्स, अच्छा सिक्स नंबर ये है, चलो इसको भी देख लेंगे। हम्म, क्या दब गया, थर्ड टू और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब चलो पहले फर्स्ट को देखते हैं अपन, है ना। देखिए फर्स्ट में निम्न में से असत्य कथन बताइए। देखिए वे फर्स्ट कथन असत्य कथन पूछ रहे हैं, यानी झूठा कौन सा है गलत कौन सा है, ये पूछ रहे हैं ना। अब जरा एक एक पे ध्यान दीजिएगा इनके कथनों पे। प्रकाश विद्युत प्रभाव में प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉनों की धारा बढ़ती है लेकिन ऊर्जा नहीं बढ़ती, ये तो बात सही है। सही है क्या? ये तो बात भाई सही है, ये तो करेक्ट है ऑप्शन। फिर आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण मिलिकन के द्वारा प्रयोग से स्थापित हुआ, नहीं ये तो प्लांक के क्वांटम सिद्धांत से स्थापित हुआ था। किससे हुआ था? प्लांक के क्वांटम सिद्धांत से।
ये गलत है भाई बात। अब ये गलत है तो बाकी और दो को भी तो चेक करें, क्या पता वो भी सही है गलत है, ये थोड़ी अपन यहीं रुक जाएँगे। तो नंबर थर्ड देखो, प्रकाश विद्युत प्रभाव में विरोधी विभव, जिसे अपन निरोधी विभव भी कह रहे हैं, तथा प्रकाश की आवृत्ति के मध्य वक्र की ढाल एक स्थिर मान, यहां लिख रहा है टू एच अपॉन में ई, इसे आप कीजिएगा एच अपॉन में ई होती है। क्या बात सही है क्या? बिल्कुल सही है। याद करो कंपैरिजन कराया था मैंने, m is equal to H upon में ई आया था, कांस्टेंट था ना एच और ई, ये भी बात सही है। दहली आवृत्ति से कम आवृत्ति के प्रकाश से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन नहीं हो सकता, ये भी बात सही है। इसका मतलब कौन सी बात गलत हुई? Second option is correct answer. ये लो भैया, हो गया सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया कि नहीं हो गया? करेक्शन कर लेना आंसर की के अंदर शायद ऑप्शन में गलत है। अब ताराचंद जी एक क्वेश्चन के लिए कह रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स को एक बार वापस से बता देते हैं, देख लेते हैं। देखो ताराचंद जी देखना आप इस क्वेश्चन में एक लास्ट क्वेश्चन, अपने क्वेश्चन कंप्लीट हो गए अपने। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए भाई ताराचंद जी, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखें आप, किसी प्रकाश वैद्युत पदार्थ का कार्यफलन दिया हुआ है 3.3 electron volt, phi naught is equal to 3.3 electron volt है। इसको अपन चेंज किसमें कर रहे हैं? जूल के अंदर, क्योंकि आवृत्ति हर्ट्ज में आएगी तो जूल में चेंज करना पड़ेगा। 1.6 टेन टू पावर माइनस नाइनटीन से गुणा कर दिया है। न्यू नोट निकालना है, phi naught is equal to H nu naught होता है, nu naught is equal to phi naught upon में एच हो गया। वैल्यूज रखिए आप, कैलकुलेट करो, 5.28 अपॉन में 6.62 डिवाइड करो, ये आपके पास वैल्यू आ रही थी 7.9 point nine into ten S to power fourteen hertz आ रही थी। अब 7.9 को अप्रोक्स अपन किसके इक्वल लेंगे इसमें? 8 के। दूसरा पावर भी मैच देखो, टेन एस टू पावर फोर्टीन आ रही है, आप बता रहे हो फोर्थ ऑप्शन जिसमें पावर कितनी है 11, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना, आंसर की में मिस्टेक थी, ठीक है ना, इसे चेक कीजिएगा आप। फिर क्या पूछ रहे हैं, सिग्मा क्लास दूध ताराचंद जी को बहुत ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी सही है सर, अच्छा धन्यवाद, ठीक है। अपनी आंसर की में करेक्शन कर लेना भाई, जो भी हो ना, क्वेश्चन हमने सारे सोल्व कर लिए, डिस्कस कर लिए। लीजिए, धन्यवाद, आपने अपना समय हमें दिया थोड़ा सा।